हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, आपकी रिक्वेस्ट पर लेकर आ चुके हैं एक ऐसी जॉब जिसके बारे में आप लोगों को बहुत ज़्यादा जानकारी नहीं होगी। अगर आप ऐसे कैंडिडेट हैं जो केवल दसवीं पास हैं और आपके घर की आपकी फाइनेंशियल कंडीशन स्ट्रांग नहीं है, आपको ये है कि दो से चार दिन के अंदर हमको कंफर्म जॉब चाहिए, तो आपको इस वीडियो को आखिरी तक देखना चाहिए। आपको पता होगा जब भी आप किसी भी भर्ती के लिए आवेदन करते हैं तो पहले एक महीने आवेदन चलते हैं। आवेदन हो जाने के दो से चार महीने के बाद आपकी एग्ज़ाम डेट आती है। आपके एक आध महीने तो एग्ज़ाम चलते हैं, उसके बाद आपकी जो आंसर की है वो आती है, देन आपका रिजल्ट आता है, उसके बाद आपका जो स्किल टेस्ट होता है, मेडिकल होता है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है। ये सब करने में कम से कम एक साल से ऊपर लग जाता है। इतना आपके पास समय नहीं है तो आपको एक ऐसी जॉब के बारे में बताएंगे जिसमें आप अगले पाँच से छः दिन यानी एक हफ्ते के अंदर नौकरी आपके हाथ में होगी और बाईस हज़ार पाँच सौ तीस रुपये की सैलरी भी आपको मिलना शुरू हो जाएगी। इस वीडियो में हम बात करेंगे एयर इंडिया यानी एयरपोर्ट की तरफ से आ चुकी 2024 के लिए नई भर्ती के बारे में। ऑफिशियली भर्ती है, इसको किसी भी तरह की फेक जानकारी समझने की गलती मत करिएगा। आपके पास एक मौका है, आपको किसी भी तरह का एग्ज़ाम नहीं देना है। केवल और केवल चार तारीख, पाँच तारीख और छः तारीख को होने वाले इंटरव्यू में शामिल होकर इंटरव्यू देना है। कहाँ इंटरव्यू होगा, क्या जानकारी आपके पास होनी चाहिए, क्या एलिजिबिलिटी है, क्या पूछा जाएगा, कैसे क्या प्रोसेस है, सारी चीज़ें इस वीडियो में आपको बताई जाएंगी। उसके लिए आपको इस वीडियो को आखिरी तक देखना कंपलसरी है। देखिए, आवेदन घर बैठे आप लोग ऑनलाइन तरीके से कर पाएंगे। ऑफलाइन एप्लीकेशन फॉर्म मिलेगा, कुछ एप्लीकेशन फ़ी है जो आपको पे करनी पड़ेगी कुछ कैंडिडेट्स के लिए, वो भी डीडी के माध्यम से। ऑल इंडिया लेवल की जॉब है, आप लोग भारत के किसी भी राज्य से इन इंटरव्यू में शामिल हो सकते हैं। दोनों कैटेगरी के लिए अलग अलग भर्तियां हैं, हैंडीमैन और हैंडी वूमैन की पोस्टें हैं, तो महिला और पुरुष दोनों कैटेगरी के उम्मीदवार शामिल हो सकते हैं। एक बार और बता देते हैं कि दसवीं पास जॉब है पूरी तरीके से, टेंथ पास कैंडिडेट यहां पर एलिजिबल हैं आवेदन करने के लिए। दोस्तों, इस वीडियो को आखिरी तक जरूर देखें। वीडियो पसंद आए तो लाइक और आगे आने वाली वीडियो की अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना बिल्कुल भी मिस मत करिएगा। तो चलिए चलते हैं आज का अपने main topic official website plus notification पर। दोस्तों, आपको आवेदन करने का, नोटिफिकेशन डाउनलोड करने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में दे दिया गया है। आप लोग क्लिक करके इस पेज पे आ पाएंगे। यहाँ देख सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करने का आपको बटन मिलता है। व्हाट्सएप चैनल और टेलीग्राम ग्रुप को भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। अभी यहाँ पर देखें तो ए आई एयरपोर्ट सर्विसेज लिमिटेड की तरफ से आपकी रिक्वायरमेंट है 2024 के लिए। अधिक जानकारी के लिए Nokari Khabar डॉट कॉम पे जा सकते हैं और साथ ही साथ एक नई वेबसाइट है सरकारी जॉब डॉट नेट, आप लोग इस पर भी विजिट कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो आपका date of walk in interview है हैंडीमैन यानी पुरुषों के लिए, पुरुषों के लिए दो दिन यहाँ पे समय रखा गया है। पुरुषों की वैकेंसियाँ महिलाओं के तुलना में ज़्यादा हैं। तो चार और पाँच नवंबर 2024।
को सुबह के साढ़े नौ बजे से लेकर दोपहर के साढ़े बारह बजे तक पुरुष कैंडिडेट को हैंडीमैन की पोस्ट पर इंटरव्यू देना होगा। इसके बाद date of walk in interview for handy women post, यानी जो महिला कैंडिडेट हैं उनको 6 नवंबर 2024 को सुबह के साढ़े नौ बजे से लेकर साढ़े बारह बजे तक इंटरव्यू देना होगा। लोकेशन क्या होगी नोटिफिकेशन के माध्यम से आगे बताएंगे, तो आप लोगों को इस वीडियो को ध्यान से देखना है। एप्लीकेशन फ़ी के बारे में बात करें, जितने भी अनरिजर्व कैटेगरी के कैंडिडेट हैं उनको वन टाइम 500 पे करना होगा। किसी भी तरह का यह घूस नहीं है, किसी को हाथ में नहीं देना है। बैंक के द्वारा आपको डीडी डिमांड ड्राफ्ट तैयार करना होगा, आगे हम आपको बताएंगे। इसके अलावा जितने भी रिजर्व कैटेगरी के कैंडिडेट हैं जैसे S C, S T, P H या फिर महिला, शायद उनको एक भी रुपये एप्लीकेशन शुल्क देने की आवश्यकता नहीं है। कैटेगरी हम थोड़ा आगे कंफर्म करेंगे नोटिफिकेशन के माध्यम से। इसके अलावा जो आपकी उम्र है वो कम से कम अठारह साल और अधिक से अधिक अट्ठाईस साल तक अलाउ की गई है। छूट के साथ में तैंतीस यानी तैंतीस साल तक के कैंडिडेट आवेदन करेंगे। इसके बाद हम बात करते हैं टोटल नंबर ऑफ vacancy के बारे में। तो आपकी जो टोटल नंबर ऑफ vacancy है वन वन फोर्टी टू यानी एक सौ बयालीस है। यहीं पे अगर हम इनको डिवाइड करें तो हैंडीमैन के कोटे में एक सौ ग्यारह vacancy आ रही हैं और हैंडी वूमेन की पोस्टों पर टोटल इकतीस नंबर ऑफ वैकेंसियाँ आ रही हैं। इसके बाद है आपकी एलिजिबिलिटी, यानी अगर आप टेंथ पास आउट हैं तो आप सभी यहाँ पर आवेदन कर पाएंगे। Then who can apply, कौन कौन इसके लिए आवेदन कर सकता है, तो ऑल इंडिया लेवल की जॉब मिलती है। आप लोग भारत के किसी भी राज्य से आवेदन कर सकते हैं। मेल और फीमेल दोनों यानी महिला और पुरुष दोनों कैटेगरी के उम्मीदवार इन भर्तियों के लिए आवेदन कर सकते हैं। टुडे टॉप जॉब लिस्ट के बारे में बात करें तो आज की नई नौकरियों की जानकारी यहां पर दी गई है। आप सभी अपने अपने क्वालिफिकेशन के बेसिस पर या फिर अपने पसंदीदा डिपार्टमेंट के बेसिस पर जैसे रेलवे, डिफेंस, टीचिंग या फिर गवर्नमेंट जॉब्स बेसिस पर आप क्लिक here के बटन पर क्लिक करके जानकारी को देख सकते हैं और जिस भी जॉब के लिए एलिजिबल इंटरेस्टेड हैं आवेदन भी कर सकते हैं। सैलरी अभी सबकी फिक्स है, एक समान बाईस हज़ार पाँच सौ तीस रुपये पर मंथ आपको स्टार्टिंग का पे किया जाएगा according to complete notification. Then आपका सिलेक्शन यहाँ पे आपका देख सकते हैं इंटरव्यू और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बेसिस पे होने वाला है। हाउ टू फिल, कैसे आप लोग आवेदन कर सकते हैं, इसकी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दी गई है और साथ ही साथ यूजफुल इंपॉर्टेंट लिंक्स भी हैं जहाँ पे आपको अप्लीकेशन फॉर्म से लेकर के डाउनलोड नोटिफिकेशन तक के लिंक मिलते हैं। अब हम आपको लाइव यहाँ पे नोटिफिकेशन और एप्लीकेशन फॉर्म को डाउनलोड करके दिखाने वाले हैं। तो इसके लिए ज़्यादा कुछ नहीं करना है, यहाँ पे जो क्लिक की बटन है उसको एक बार क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपका जो नोटिफिकेशन है वो डाउनलोडिंग में लग जाएगा और कुछ ही टाइम में पीडीएफ रीडर की सहायता से आप उसको ओपन कर पाएंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं हम ड्राइव के माध्यम से इसको ओपन करते हैं। अभी आप देखिए कि ये नोटिफिकेशन की डेट देखिए बहुत पुराना नहीं है, अट्ठाईस दस दो हज़ार चौबीस के दिन ही नोटिफिकेशन आया है, यानी अट्ठाईस अक्टूबर के दिन यह नोटिफिकेशन आया है। ए आई एयरपोर्ट सर्विसेज लिमिटेड की तरफ से नोटिफिकेशन है। रिक्वायरमेंट आपकी जो है तो उसके लिए आपको जाना कहाँ होगा इंटरव्यू के लिए, walk in requirement exercise at Ahmedabad airport के अंदर आपको जाना होगा इंटरव्यू के लिए। अहमदाबाद स्टेशन है, हैंडीमैन की एक सौ ग्यारह पोस्टें हैं, हैंडी वी मैन की इकतीस पोस्टें हैं। यहाँ पे देखें तो आपको बताया गया कि मैन के लिए जो पोस्टें हैं यानी पुरुषों के लिए 111, इसके लिए चार पाँच को सुबह साढ़े नौ से साढ़े बारह इंटरव्यू है और वो मैंने बी मैन यानी महिलाओं के लिए छः तारीख को साढ़े नौ से साढ़े बारह आपका इंटरव्यू है। कंप्लीट जो वेन्यू है, लोकेशन है, वो यहाँ पे देखें आरटीओ सर्कल प्ले ग्राउंड है, opposite collector office B side, यहाँ पे कोई सा होटल है, यहाँ पे इस पे आपका इंटरव्यू होना है। उसके बाद यहाँ से हम नीचे आ जाते हैं तो यहाँ पे इंडियन नेशनल मेल और फीमेल दोनों आवेदन करेंगे, किसी भी तरह की कोई भी आपको यहाँ पर जो है तो लिमिटेशन देखने को नहीं मिलेगी। अब यहाँ से हम नीचे आ जाते हैं। विजन क्या है ये बताया गया है, मिशन क्या है ये बताया गया है, प्रोसेस क्या है ये बताया गया है, पीपल के बारे में आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। नीचे आते हैं तो आपकी हैंडीमैन और हैंडी वूमेन के लिए SSC tenth standard pass must be able to read and understand English language, यानी कि आप इंग्लिश लैंग्वेज जो है तो पढ़ने में और समझने में सक्षम होने चाहिए, बोल भले न पाए। Knowledge of local and Hindi language, ability to understand and speak, यानी कि हिंदी जो भाषा है उसको आप बोल बोल सकें, इतना आपके पास कैपेसिटी होनी चाहिए। इस इस क्राइटेरिया को फॉलो करने वालों को बाईस हज़ार पाँच सौ तीस रुपये की सैलरी मिलेगी। जर्नल की 28 साल अधिकतम उम्र, इसके साथ जो छूट मिलेगी 5 साल तक की, तो आप 33 साल तक के कैंडिडेट हैं तो इसके लिए आप लोग आवेदन कर सकते हैं। नेचर ऑफ जॉब फंक्शन यानी आपका काम क्या होगा ये यहाँ पे आपको दिया गया है, इसको आप लोग देख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे जो आपका सिलेक्शन है वो फिजिकल इंडोरेंस टेस्ट, यानी इसके अंदर फिजिकल भी होगा, वेट लिफ्टिंग होगी, रनिंग होगी। ये नॉर्मल सा प्रोसेस है कि आप एयरपोर्ट के अंदर जो काम होता है उसको कर सकें। Those qualifying the physical endurance test alone with sent for interview, यानी कि ये क्वालिफाई करने के बाद पर्सनल और वर्चुअल इंटरव्यू के लिए आपको आगे रिकमेंड किया जाएगा और उसको क्वालिफाई करने वालों को जॉब मिलेगी। हाउ टू अप्लाई, तो यहाँ पे एक नवंबर 2024 यहाँ पे आप देख सकते हैं। यहाँ पे अप्लीकेशन फ़ी 500 है। डिमांड ड्राफ्ट यानी डीडी आपको बनवाना होगा, वो भी किसके नाम पर, एआई एयरपोर्ट सर्विसेज लिमिटेड के नाम पर, जो मुंबई के अंदर पे होगा। कोई भी अदर एक्स्ट्रा फीस नहीं है उन कैंडिडेट्स के लिए जो S C S T ex service man category में आते हैं। उसके बाद यहाँ से हम नीचे आते हैं तो आपको एक अप्लीकेशन फॉर्म को भी फिल करना होगा। कहाँ मिलेगा, यहाँ से स्क्रॉल करके नीचे आते हैं तो ये रहा अप्लीकेशन फॉर्म आपका, एडवर्टाइजमेंट अक्टूबर 2024। इसके बाद यहाँ पे बोला गया है कि a direct requirement and no agency institute involve, ये डायरेक्ट यानी सीधी भर्ती है, इसके तहत कोई भी एजेंसी यहाँ पे शामिल नहीं है। तो यहाँ पे आपको देखिए पहले यहाँ पे सबसे ऊपर फॉर ऑफिस यूज़ ओनली, तो आपको इस ब्रैकेट को छोड़ देना है। ये जो कंप्लीट ब्रैकेट है इस पे आपको कुछ नहीं करना है, ये केवल ऑफिशियल यूज के लिए है। आपका काम यहाँ से शुरू होता है। अपनी पासपोर्ट साइज़ की फोटोग्राफ लगाएं, पोजीशन किस पोजीशन के लिए अप्लाई कर रहे हैं उसका नाम लिखें, फुल नेम लिखें जिसके अंदर फर्स्ट मिडिल और सरनेम होगा, फादर्स नेम ऐड करें, date of birth date month और ईयर फॉर्मेट में ऐड करें, प्लेस और स्टेट ऑफ बर्थ, इसके बाद एड्रेस फॉर करस्पॉन्डेंस यानी अभी का एड्रेस, पिन कोड स्टेट के साथ में, टेलीफोन नंबर डाल देंगे, mobile number, email ID, gender बता देंगे कौन सा है, मैरिटल स्टेटस बताना है, जो भी है एक्स कर देंगे, यानी अनमैरिड है तो एक्स कर दें, मैरिड है तो एक्स कर दें, विडो है बाकी को खाली छोड़ देना है। नेशनलिटी इंडियन, रिलीजन आपका जो भी धर्म हो, मदर टंग जो भी है, पिन नंबर, आधार नंबर। इसके बाद आपको बताना है अगर आप किस कम्युनिटी कास्ट से आते हैं, S C S T O B C W S general, आपको यहाँ पे राइट टिक कर देना है। उसके बाद या ना ना राइट टिक नहीं, एक्स का निशान आपको बना देना है, क्रॉस का निशान। इसके बाद अगर आप रिजर्व कैटेगरी के कैंडिडेट हैं तो आपको फोटोकॉपी भी अटैच करनी है और एक्स सर्विस है मैन है कि नहीं। देन यहाँ पे कुछ और चीज़ें आपको बतानी है, जैसे अपने क्वालिफिकेशन की डिटेल देनी है। इसके बाद अपनी जो लैंग्वेज है उसकी डिटेल देनी है। इसके बाद यहाँ पे आपको वर्क एक्सपीरियंस अगर है तो उसकी डिटेल यहाँ पे शेयर करना है। इसके बाद अगर आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस है तो उसका डिटेल यहाँ पे शेयर करना है। उसके बाद यहाँ पे अगर पर्टिकुलर डीडी डिमांड ड्राफ्ट जो आपने बनवाया उसकी डिटेल से शेयर करना है। उसके बाद अगर कोई relative A I airport services limited में काम कर रहा है तो उसका नेम, उसका काम, उस कंपनी नेम और आपका क्या रिलेशन है ये बताना है। डिक्लेरेशन आपको यहाँ पे मिलता है, ये आपको देखना है। प्लेस यहाँ पे डेट और सिग्नेचर ऑफ अप्लीकेंट ध्यान रखना है। ये सारी चीज़ें आपको फिल करनी है और जो भी बताया गया है आवेदन करने के प्रोसेस के बारे में उस हिसाब से फॉलो करके आपको इसको आवेदन करना है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ दिए गए जानकारी को आप लोग समझ गए होंगे। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।